इस वीडियो में हम सीखेंगे counting यानि गिंती English में साथ में मैं आपको ये भी बताऊंगी कि हम English में इन numbers को लिखते कैसे हैं इस वीडियो में हम सिर्फ दो numbers पढ़ेंगे 1 और 2 चले हम शुरू करते हैं अपनी screens की तरफ देखें ये है one one यानि एक और one को English में लिखते हैं o-n-e-one o-n-e-one one यानि एक आगे चलते हैं ये है two two यानि दो two को English में लिखते हैं T-W-O-2 T-W-O-2 यानि दो चले अब हम one लिखना सीखते हैं लेकिन पहले थोड़ा सा दोहर आते हैं ये है one और one की spelling क्या है o-n-e-one one को उर्दू में कहते हैं एक one o-n-e-one यानि एक चलें अब मैं आपको one लिखने का तरीका बताती हूँ one लिखने के लिए पहले हम एक तिरशी लखीर लगाएंगे और फिर एक सीधी लाइन ये लिखा जाएगा one और अगर हम one को इंग्लिश में लिखना चाहें यानि उसकी spelling लिखना चाहें तो हम ऐसे लिखेंगे o n e one फिर से लिखते हैं one लिखने के लिए एक तिरशी लखीर और एक सीधी लाइन ये one हो गया और अगर हम इसे इंग्लिश में लिखना चाह रहे हैं तो कैसे लिखेंगे पहले लिखेंगे o n e one एक बार फिर से लिखते हैं एक तिरशी लखीर और एक सीधी लखीर ये हो गया one और अगर हमने इंग्लिश में लिखना हो तो हम कैसे लिखेंगे? O N E 1 चले अब हम 2 को लिखना सीखते हैं अपनी स्क्रीन की तरफ देखें यहाँ पर मैं आपको 2 लिखना सिखाऊंगी लेकिन पहले थोड़ा सा हम पिछला दोहराते हैं यह है 2 यानि दो और 2 की क्या स्पैलिंग है? T W O 2 T W O 2 चले अब मैं आपको बताती हूँ कि हम 2 लिखते कैसे हैं? पहले आपने उपर से थोड़ा सा गोल सा बनाया फिर एक तिरशी लकीर और फिर एक सीधी लाइन यह बन गया 2 और अगर हमने 2 को इंग्लिश में लिखना हो तो हम ऐसे लिखेंगे पहले हम T लिखेंगे बड़ा Capital T W O 2 एक बार फिर से लिखते हैं पहले गोल करेंगे उपर से थोड़ा सा फिर एक तिरशी लकीर और एक सीधी लाइन और अगर हमने इंग्लिश में स्पैलिंग इसकी लिखनी हो तो T W O 2 एक बार फिर से लिखने की कोशिश करते हैं पहले उपर थोड़ा सा गोल करेंगे फिर एक तिरशी लकीर और नीचे एक सीधी लाइन और अगर हमने इसकी स्पैलिंग लिखनी हो इंग्लिश में तो पहले कैपिटल टी डबल्यू O 2 ये था 1 और 2 को इंग्लिश में लिखने का तरीका अपनी स्क्रीन की तरफ देखिए यहां पर जो तसावीर दीनी है हमने उन्हें उनकी कांटिंग करनी है या उन्हें गिनना है और उसके बाद बताना है कि वो तादाद में कितनी है जब हम ये मालूम कर लें तो हमने सामने दी हुई लाइन्स पर वो नंबर और उसकी स्पैलिंग लिखनी है सबसे पहले इस तरफ आईए, ये है एक फिश, यानि वन फिश, एक है ये, तो हम सामने लाइन्स पर क्या लिखेंगे, वन, वन, चले हम लिखते हैं, वन लिखने का तरीका क्या है, पहले आप मुझे बताईए, बिल्कुल ठीक, एक तरछी लाकीर और सीधी लाइन, अब मुझे ये बताईए कि वन की स्पैलिंग क्या है, बिल्कुल ठीक, ओ, एन, इवन, चलें अब दूसरी तस्वीर की तरफ आईए, इन्हें काउंट करें या इन्हें गिने और बताईए ये कितने सेब हैं, यानि दो सेब हैं ये, हम सामने दी हुई लाइन्स पर क्या लखेंगे, टू, चले हम टू लिखते हैं, आप मुझे पहले बताईए कि टू हम लिखते कैसे हैं, बिल्कुल ठीक, उपर से हम थोड़ा सा गोल करते हैं, फिर एक तिर्ची लकीर और एक सीधी लकीर, ये बन जाएगा टू, अब मुझे ये बताईए कि टू की स्पैलिंग क्या हैं, बिल्कुल ठीक, टी, डबल्यू, ओ, टू, चले हम फिर से दोहरा लेते हैं, पहला है वन, ओ, एन, ए, वन, और सेकंड, टू, टी, डबल्यू, ओ, टू, टू, टी, डबल्यू, ओ, टू, टू, वन, एक चीज़ को कहते हैं, और टू, दो चीज़ों को, वन की स्पैलिंग है, ओ, एन, ए, वन, और टू, की स्पैलिंग है, टी, डबल्यू, ओ, टू, इस वीडियो में आपने क्या सीखा, वन और टू, यानि, इंगलिश में गिंती या काउंटिंग, और साथ में आपने ये भी सीखा कि one और two को हम English में लिखते कैसे हैं। अब आप ये वीडियो दुबारा देखें और साथ में अपनी copies पर one और two लिखने की भी कोशिश करें। इस तरह आप बहुत जल्द English की गिंती और साथ-साथ उन्हें लिखने का तरीका दोनों सीख जाएंगे।